हेलो वीवर स्वागत है आपका एक बल फिर से हमारे चैनल जोतीश क्यान में जिसमें हम जन्द कुल्डी रीडिंग करते हुए योग कारक और मारक ग्रहों के इंपॉर्टन टॉपिक को डिस्कस कर रहे हैं हमारी अब तक की वीडियोस में अलग-अलग राश्य की लगन कुल्डी में इन ग्रहों को समझते हुए आज हम एक्वेरियस यानि कुम्ब लगन की कुल्डी में कारक और मारक ग्रहों के बारे में जानेंगे साथ ही इनका अपनी प्लेस्मेंट के इसाफ से अपनी दशा महा दशा में कुल्डी पर पढ़ने वाले अच्छी बुरी इंपक्ट को भी समझेंगे दोस्तों अगर आप हमारी चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकोन को क्लिक करना न भूले ताकि आपको हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे इसके साथ ही हमारी चैनल पर अपलोडीट सबी वीडियोज को एक बार जरूर देखे जिसमें हमने बहुत ही इजी तरीके से कुल्डी रीडिंग से जुड़े बेसिक्स को डिसकस किया है जिनको समझ कर काफी हद तक आप अपनी कुल्डी का एनलिसिस कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक स्क्रीन पर मेंशन की गई कुल्डी एक्वेरियस यानि कुम्भ लगन की कुल्डी है कुल्डी के फर्स्ट हाउस यानि लगन में ग्यारा नंबर की राशी कुम्भ राशी प्लेस्ट है जिसके स्वामी ग्यायदीश कहे जाने वाले शनी देव होते हैं जो इस कुल्डी के लगनेश है और सुप्रीम पावर है शनी देव ने अपनी राशी की इस कुल्डी में फर्स्ट हाउस से जुड़ा एक अच्छा गर केंद्र भाव और ट्वेल्थ हाउस त्रिक भाव सभी तरह के खर्चों से जुड़ा एक बुरा घर अपने पास रखा जैसा कि हम आपको बताते आए हैं कि कुल्डी के एक पास और नौमे घर के लौड की दूसरी राशी बुरे घर तिक भाव में आ जाए तो भी उसको दोश नहीं लगता इसलिए लगन लौड शनी देव इस कुल्डी के पहले योग कारक रह बने सेकिंड हाउस धन कुटुम्ब वानी का घर और इलेवन्थ हाउस हमारी इंकम और लाप का घर यहां शनी ने ब्रिहस्पती को दे दिया दोस्तो एट तु ट्वैन्थ ओरी के हिसाब से सेकिंड हाउस के लौड ब्रिहस्पती शनी के शत्रुतों हैं पर फिर भी यहां ब्रिहस्पती मारक नहीं माने जाएंगे इसका सबसे बड़ा कारण ही है कि देवकुरू ब्रिहस्पती को अपने दो कारक भाव में जगए मिली है जन्म कुल्ली के बारा घर और उनसे जुड़ी चीजों के रिप्रेजेंटेटिव प्लैनेट को उस घर उस भाव का कारक ग्रह कहा जाता है और साथो ग्रह कुल्ली के किसी ना किसी घर के कारक ग्रह होते हैं कुल्ली का दूसरा पाच्वा, नौवा, दस्वा और ग्यार्मा घर ब्रिहस्पती का कारक भाव कहा जाता है तो कुम्ब लगन की स्कुल्ली में बिहस्पती अपनी ही कारगभाव सेकिंड और 11 के लौड बन जाने से स्कुल्ली में मारक ना होकर योग कारग रहमाने जाएंगे और अपनी दशा में अगर अच्छे घर में अच्छी पोजीशन में प्लेस्ट हो तो हमेशा अच्छा फल देंगे शनी ने 3rd और 10th house मंगल को दे दिया मंगल की एक राशी हमारे stamina और hard working के घर में है और दूसरी राशी profession और कर्म केंदर स्थान में प्लेस्ट है मंगल शनी शत्रू है पर कुल्ली का एक अच्छा घर केंदर भाव और हमारे profession का लौट बन जाने से मंगल इस कुल्ली में हमेशा average result देने वाले सम ग्रहगी केटिगरी में आ गए फोर्थ और नाइन्थ हाउस शुक्र को मिला है यानि हमारी लाइफ की सारे सुक सुविधाए माता गाड़ी प्रॉपर्टी लगजरी के साथ हमारा भाग्य धर्म फादर फॉरें ट्रेवल का हाउस शुक्र को मिल गया और शनी के अच्छे मित्र शुक्र कुल्ली के केंद्र और त्रिकोन दो अच्छे घर के लौट बनकर अतियोग कारग रह बन गए शनी ने 5th house हमारी willpower, mental strength, higher education, love affairs और 8th house अभी तरह की tension, anxiety से जुड़ा कुल्ली का त्रिक स्थान सबसे worst house बुद्ध देव को दे दिया पर बुद्ध को कुल्ली का एक अच्छा घर त्रिकोन स्थान मिल गया इसलिए बुद्ध भी इस कुल्ली के कारग रह माने जाएंगे 6th house रोग, कर्ज, दुश्मन, accident, court cases, house of competition शनी ने अपनी शत्रू चंद्रमा को दे दिया यानि चंद्रमा की एक ही राशी कर्क राशी कुल्ली के बुरे घर में आ गई इसलिए चंद्रमा इस कुल्ली में सदैव मारक ग्रह बन जाएंगे 7th house पार्टनर, पार्टनर्शिप, डेली वेजिस का घर सूरे देव को मिला है 8-12 theory apply की जाए तो 7th house के lord, सूर्य लगन lord के अतिशत्रू है सूर्य उजाले के कारक है, उजाले के ग्रह है और शनी अधेरे को रिप्रेजेंट करते है यानि एक दूसरे के anti-party or bitter enemy है इसलिए सूर्य यहां मारक ग्रह बन गई इस तरह कुम्ब लगन की कुल्णी में शनी, ब्रिहस्पती, शुक्र और बुद्ध, योगकारक, सूर्य और चंद्रमा, मारक और मंगल सम माने जाते हैं पर योगकारक ग्रहों को जानने के साथ कुल्णी में इनकी placement को समझना भी उतना ही जरूरी है क्योंकि अगर योगकारक ग्रह हमेशा अच्छा होता तो हमें अपनी कुल्णी के ग्रह दशाओं को किसी से कंसर्ट ना करना पड़ता जैसे मान लिज ये लगन लौट शनी जो कारक तो है पर अगर थर्ड हाउस में अपनी नीच राशी में प्लेस्ट हो गए शनी 6-8-12 जैसे बुरे घर में कहीं प्लेस्ट हो तो यहां की बुरी चीजों को एक्टिवेट कर देगा एट हाउस में लगन लौट शनी बैठा तो यहां से तिसरी सात्वी और दस्वी द्रिष्टी डाल कर प्रोफेशन में प्रॉबलम परिवार को प्रॉबलम देकर संतान को प्रॉबलम और स्टमग प्रॉबलम देगा शनी एक पांचर्णो यानि त्रिकोन और केंद्र भाव अच्छे घरों में बैठ जाए तो अपनी योग कारिक्ता से कुल्ली में हमेशा अच्छा फल देगा कारग्रह प्रिहस्पती सिक्स हाउस में उच्च के हो तो बुरे घर में कारग्रह उच्च का होकर अपनी पांच्छवी सात्मी नौमी दिष्टी से करम भाव खर्च भाव और धन परिवार को लेकर बुरे फल देगा और प्रिहस्पती 12th house में नीचका हुआ तो भी बुरा होगा क्योंकि अच्छे घर का कारग्राय बुरे घर में नीचका होकर हमेशा नुकसान करेगा मंगल इसकुर्णी में सम है यह जहां भी प्लेस्ट होंगे एवरेज विज़र देंगे मंगल 6th house में नीचका हो या 12th house में उचका हो दोनों condition में नुकसान करेगा शुक्र 2nd house में उचके हो तो हमेशा अच्छा होगा क्योंकि सुक सुविधाओं और भागय का लौट धन परिवार हमारी वानी के अच्छे घर में आ जाएगा और यहां की सब चीजों को बढ़ाता हुआ हमेशा positive result देगा पर अगर शुक्र 8th house में नीचका हो गया तो भागय पिता सुक सुविधाओं का लौट बुरे घर में नीचका होकर इंसान के भागय में कमी करके फादर को प्रॉब्लम देने के साथ लाइफ की सारी सुखों में कमी ला देगा इसी तरह बुद्ध कारक हैं सेकिंड हाउस में मीन राशी में नीचका होकर बैठा तो कभी अच्छा फन नहीं देगा सूर्य चंदरमा मारक हैं कुणनी में कहीं भी बैठ जाएं हमेशा अपनी दशा में इंसान को सिवाए पेन दुख तकलीफ के कुछ नहीं देगे चंदरमा फॉर्थ हाउस में उचका होकर बैठा तो उचका मारक है मदर को नुकसान करेगा और 10th house में नीच का प्लेस चंदर्मा प्रोफेशन और मदर दोनों को प्रॉब्लम देगा सिरफ 6-8 और 12 घर में चंदर्मा विप्रीत राजयोग बनाकर कुछ हद तक फाइदा अपनी दशाओं में दे सकता है सूरे जो 7th house के लॉड है 9th house भागे में अपनी नीच राशी में बैट जाएं तो marital life और father को लेकर प्रॉब्लम देता हुआ completely बुरे result देगा क्योंकि सूरे 6-8 और 12 का लॉड भी नहीं इसलिए मारक सूरे 6-8 बारा में बैट कर राजयों की condition में भी नहीं आता यानि कुल्ली के योग कारक ग्रह भी अपनी दशा में हमेशा अच्छा फल दे जरूरी नहीं होता कारक ग्रह अपनी placement और degree wise capability के हिसाब से अच्छा और बुरा बन जाता है अक्सर लोग जन्म कुल्ली में पित्र दोश और काल सर्ब दोश के नाम से future predictions कर देते हैं पर actual में सारा खेल कारक मारग ग्रहों की खराब दशाओं का होता है हमारी कुल्ली में जिसकर है कि महादशा अंतरदशा चल रही है वो कुल्ली में कारक है या मारग है इस चीज को देखकर उसकी नीच और उच पोजीशन डिग्री वाइस ट्रेंट देखने के साथ उसकी placement को देखकर कुल्ली में उनका अच्छा और बुरा होना consider किया जाता है और उसी हिसाब से इन ग्रहों के जैम स्टोन पहने जाते हैं इस लगन कुल्ली में सूर्य और चंद्रमा लगनेश के अती शत्रू हैं और मारग हैं इसलिए इनकी स्टोन मोती और मानी कभी नहीं पहने जा सकते अगर मारग रह अस्त हो डिग्री वाइस वीक हो तो ये अपनी दशाओं में mental disturbance और obstacles एने में वीक हो जाएंगे पर अगर इनकी दशाओं खराब हो तो इनको शान्त करने के लिए दान पुन्य मंत्र जाब करके इनकी दशाओं में मिलने वाली problem से बचा जा सकता है So I hope आपको आज का हमारा जोतिश क्यान पसंद आया होगा So please like and share this video with your family and friends and for any query join us with our facebook page जोतिश क्यान और you can mail us on our Gmail ID ये दोनों लिंक आपको description box में मिल जाएंगे तो मिलती हैं जोती से जुड़े एक नई topic एक नई वीडियो के साथ धन्यवाद